सब्सक्राइब कीजिए यहिंदी उर्दु चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को हमारे टेक्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो दोस्तों यहिंदी उर्दु चैनल में आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने आला हूँ इमेज साइस को कैसे रिडियूस करते हैं इस वीडियो में हम यही सीखने आला है तो दोस्तों इमेज साइस के अलावा आपको काफी सारे वीडियो करता है। इस वीडियो कमें यह सब सारे शीजह जो है सीखने वाले हैं तो इसके लिए आपको कोई एक्षा सॉफ्टर की ज़रूत नहीं पढ़ेगी मैं आपको बहुत इजी और बताने वाला तो इसके लिए कोई भी आप अपना ब्रोजर ओपन कीजिए जैसे के फॉर एक्जामपल गूगल क्रोम तो ओपन करने के बाद य तो अप्लोड हो रही है तो थोड़ी देर वेट कीजिए आपको यहाँ पर 10-15 सेकेंड टाइम लग सकता है तो दूस्तों अप्लोड होने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफैस दिखा देगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह ओरिजनल डाइमेंशन्स तो यह इमेज के ओरिजनल डाइमेंशन्स है अगर आपको चेंज करना है तो यहाँ से आप इजिली जो है चेंज कर सकते हैं यह देखिए तो यह सब सारी चीज़ें करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके हाइट को भी चेंज कर सकते हैं और यहाँ पर अगर आप इसक file की size है वो भी reduce हो जाएगी ए सब सारी चीज़ें आप select करने के बात आपको करना क्या है resize पर click करना तो resize पर click करने के बाद आपको यहाँ पर 10 to 15 seconds झो लगेगा और उसके बाद आपको इस तरह एका इंटरिफेस दिगाए देगा और ये स्काइल को दाइन दाइन के बाद आपकiggling ए्मेज कीजिए आपकी अपकी इमेज जो है वह डाणलोड हो जाएगी बहुत सिंपल है दोस्तों अपकी इमेज जो है डेक्स्टॉप पर सेब हो गए है और यह औरीजनल इमेज है और यह अबने जो कुर्ण आठा यह इमेज है तो सबसे पहले इसका साइज कर लेते हैं तो इसके राइट क्लिक कीजिए तो दोस्तों यह उरीजिनल इमेज की फाइल साइज है यह आप यह देख सकते हैं 815 वे और आप इने अभी जो कुर्ण आठा चाहिए तो यहां पर दे वीडियो में बताने के लिए दोस्तों वीडियो में पसंद आगा तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करें बिना मत जाना इसी तरह कि अमेजिंग इंट्रस्टिंग वीडियो हम आपके लिक्राइब रखें लिक्या दरेते हैं हिंदी में